नमस्कार साथियों, मैं हूँ डॉक्टर अनन भारदवाज और हमेशा लाता हूँ आपके लिए एक निया टॉपिक, सबसे ज़्यादा बर्निंग टॉपिक आज मेरे पास है जिसके बारे मेरे पास एक नहीं, हजारों के हिसाब से मेल भी आती है, फोन भी आते हैं, वाटसाप और मेरे पास मैसेज भी आते हैं, जी हाँ, वो टॉपिक है टॉलेट के बारे में, शौचाले के बारे में, ये होता क्या है, कहां होना चाहिए, कहां नहीं होना चाहिए, औ उसका कारण यह नहीं कि उस consultant को पता नहीं है पर हाँ खास बात यह है कि वो आपसे share नहीं करना चाहते आपको knowledge देना नहीं चाहते लेकिन मैं आपको दिल से आपको knowledge दूँगा टॉलेट के बारे में शौचाले के बारे में जाना चाहते हैं कहां बने किस दिशा में बने तक मैं आपके मन की एक एक बात समझूंगा समझाऊंगा और आपको जवाब दूगा आपके हर सवाल का। डॉक्टर आनन्द भार्दवाज यानि वास्तु शास्तर के एंसाइक्लोपीडिया नमस्षकार साथियों, मैं हूँ Dr. Anand Bhardwaj, और जैसा मैंने आपको बताया था, आज हम बात करने वाले हैं, टॉैलेट के बारे में, वाशरूम के बारे में, जिसको कहते हैं शौचाले, सनानागार. साथियों शोचाले के बारे में यानि टॉयलेट के बारे में यानि वाश्रूम के बारे में अगर आपको वास्तु के साथ में कुछ जाना चाहते हैं तो हमें जाना पड़ेगा बहुत पीछे पुराने समय में क्या हुआ करता था टॉलेट नहीं हुआ करते थे घरों के अंदर शोचाले नहीं हुआ करते थे लोग क्या करते थे ग्रामेंट जीवन हुआ करता था और ग्रामेंट जीवन के अंदर जाय क्या करते थे आपने घर से निकलते थे, सुभा, सुभा, अवली morning उठते थे, उठने के बाद cœur्फेत में जाये करते थे केतों में जाते थे, 10 लोगों से मिलते थे, जैराम जी की करते थे, राम राम करते है, दातों तोटली, उसकी कीकर की या नीम की दातों करते चले गए एक तो morning walk हो गई, फेट साफ हो गया, यह बहुत सारे लागुक स्वैम हुआ करते थे, लेकिन जैसे जैसे आबादी भड़ी, वो सब कुछ संभब नहीं रह गया, कि हर कोई खेत में जाए, घर से बाहर जाए, धीरे धीरे शोचाले का निर्मान होना शुरू हो गया, यहां से वास्तों के साथ में connect नहीं कर सकते, और इंटरनेट के उपर confusion भरे बड़े हैं, बुरी तरह से confusion भरे बड़े हैं, अब यह जो शोचाले था, जो पुराने समय में घर से बाहर जाये करते थे, यह सिस्टम जैसा था, वैसा रहा, लेकिन धिरे धिरे आबादी भड़ी, और म अगरी कर्ण शुरू हो गया, अर्बनाइशन शुरू हो गया, तो जो अर्बन कल्चर थी, उसके अंदर जो टॉलेट थे, शोचाले थे, घर के अंदर बनने लाजमी हो गए, अब आप याद होगा, आप याद करेंगे, कि धीरे धीरे जो जैसे पराने समय में, जो शेर हो होते थे, बड़े-बड़े मकान होते थे, हवेलियां हुआ करती थी, और छोटे मकान भी जो होते थे, उसमें भी शोचाले जया आगे या पीछे के आंगन में कहीं पर बनाना शुरू कर दिया था लोगोंने, इसके बाद, और समय आगे बढ़ा, तो जिनके पास च्छत थ गया, लेकिन और समय आगे बढ़ा, आगे बढ़ते बढ़ते, धीरे-धीरे, लोगों को जो है अपनी प्राइवेसी है, अपनी उनको जो है ऐसा लगता है कि बूरे मौसमें भी स्क्यूज करें, ये शोचाले धीरे-धीरे हमारे घर के अंदर आ गया और हमारा जो बिल्ट जोचाले की जगा टॉलेट के लिए लेटन के लिए जो जगा होती थी वो अलग हुआ करती थी, अब वो समय भी दीरे-धीरे चला गया और धीरे-धीरे आज का समय आ गया अटैस्ट टॉलेट का, यह तो आज भी छोटे शेहरों के अंदर ग्राओं में, गाओं में और कज वो ग्राओं रहें, जो वाश्रुम, बन रहें वो सेपरेट बन रहे हैं, अभी भी लोग लाइक नहीं पसंद नहीं करते हैं, एक-गोरे क kötü पर noamya टैस्ट एम पर आप लह दो लोग दो अ है कोई भात नहीं, अपनी अपनी कल्चर, अपनी अपनी च्वाइस, अब आते ह बता ओं क्या होता है। आपने वास्तु शास्त्र में यह देखा है यह पढ़ा तो ही डियो होते हैं कि जिए शोचाल्य होता है उसको किस दिशा में होना दुटिव होती है और दो दिशाइन होती ऐं उत्तर की दिशा इसको जैसे आप देख रहा है in उत्तर ये उत्तर की दिशा जो है ये positive होती है plus होती है इसी तरह से जो पूरा होता है ये भी पूरा का पूरा plus होता है साथियों आज मैं आपको टेंड करूँगा वास्तु अस्तर में खास तरीके से टॉलेट के बारे में और आपके मन में जितने सवाल आएं हैं उन सबका जवाब आपको दूँगा समझाओंगा मैं लॉजिक के साथ क्योंकि बिना लॉजिक के और बिना साइंटिफिक रीजन के अगर हम कोई बात करते हैं तो मैं कहता हावा में चले गई बात उड़ गई जब तक हमने कारण नहीं पताया तब तक मज़ा नहीं आएगा समझाने का और आपको समझने का मज़ा नहीं आएगा मन में वह मिकठे होते चले जाएंगे अंद विश्वास आपको घेल लेंगे बूर इतना से यही तो है खुबी दिव मुझे अलग करती है बाकी आपको बिना लॉजिक है कुछ नहीं अब टॉलिट क्या हुआ टॉलिट एक गंती जगह है नेगटिव जगह है जहां पर कि हम शौज करते हैं इसलिए इसको शौचाले कहते हैं ठीक तो जो टॉलिट बनेगा अब आप मेरी इस बास से ही समझ गया हूंगे कि जो टॉलिट यहां तक बस आखिर मैं यहां तक लोगे छोड़ देंगे हम यहां पर टॉलिट बनेगा यहां भी मसकता है यह सारे के सारी नेगेटिव जगह है और यह भी सब की सब जो है जो साउथ वैस्त यह भी नेगेटिव जगह है लेकिन एक बात अप ध्यान से नोट कर ले माद कि इस ने नती हिर जो कॉर्नर होता है जिसे हम कहते हैं साओध वैस्ट दक्षिन, पश्चिम निरित्यकोन उता है यहाँ पर टॉलेट नहीं बनाया जाता क्योंकि यह जगह विश्क सिर्ड्रॉम परalon सिर और अगर अपना बेडरू मना लेते हैं तो इस बेडरूम के बाद में आपका टौलेट आप उसके साथ में लगता हुआ बना सकते हैं यहां पर आपका मास्टर बेडरूम होना चाहिए साथियों साथ जो है पूरे की पूरी सॉलिड होने चाहिए वेस्ट पूरे की पूरी सॉलिड होने चाहिए इस्ट और नॉर्थ जो होना चाहिए खाली, हलका, नीचा, साफ, पवित्र, खुश्बुदार, लाइट से भरा हुआ, परकाश से भरा हुआ अब टॉइलेट यहां भी बनेगे, टॉइलेट यहां भी बनेगे, इसका मतलब देखिए, मान के चलिए आप, मैंने क्या बताया आपको, मैंने यह बताया कि टॉइलेट आपका बन सकता है नौर्थ वेस्ट में, इसके बाद आप बना सकते हैं इसको वेस्ट में, यह नहीं, करता हूं कोशी करता हूं कि मैं साथ साथ हिंदी भी लेकर चलूं जब तक मैंने आपकी भाशा में बात नहीं की तब तक मजा नहीं आएगा साथियों मैं बिल्कुल देशी तरीके से बात करता हूं जैसे आप लोग बोलते हैं हम आपसे बैठके बात करते हैं बिल्कुल वैस यह भी टॉलेट के रिए बहुत कमफर्टेबल हो गया। देखें, दक्षिर पूरा में ने लाए हम। हम सावतीस में टॉलेट को नहीं लाए। क्यों ने लाए? क्योंकि यह वो जगा है जहां पर भोजन बनना था। यह वो जगहा है जहां पर हमेरी देखतां को बढ़ा था हम ने नौल것यस में यह पूरी वो जगह हैれ जो सूरेख की दिशाय कि घ्न, बुद्धी और विवेत देती हैं। उत्तरदिशा कुबेर का स्थान है, आपको पता है, ये कुबेर का स्थान होता है, इसलिए आपने लाए, साथे टॉपिक बहुत लंब आई है, मुझे लगता है कि बहुत लंबी अगर वीडियो हो जाएगी तो फिर आप इसमें बोर हो जाएगे, और मैंने चाहता कि आप ल प्राइब नहीं किया, तो तुरंट कर लेना, क्योंकि ये गाड़ी आप से छूटने नहीं चाहिए, जो चीज निकल जाती है, हाथ से एक बार वापिस नहीं आती, बहुत अच्छा समझाऊँगा, थोड़ी पेशेस रखिए, मुझसे बढ़िया, जो को समझाने वाला की ह होगा, तो मुश्कल से मिलेगा साथियों, तो आप इस पर ध्यान दें, और मैं अगले वीडियो में आप से फिर मुलाकात करने वाला हूँ, बहुत जल्दी एक दिन के बाद, क्योंकि टॉपिक लंबा है, अगले वीडियो में फिर से आप से मुलाकात करता हूँ, इसी वि मुझे इजाज़त, नमस्कार, धन्यवाद, थैंक यू और टेक कियर.